ये कहानी है दो प्यारे दोस्त चिड़िया और कौआ की जो दोस्ती की मिसाल बने। एक समय की बात है, एक सुंदर जंगल में एक चिड़िया रहती थी। वह जंगल की ऊंची ऊंची टहनियों पर बैठकर सुख शांति से अपना समय बिताती थी। वह जंगल की बहुत सुंदर चिड़िया थी जो हमेशा खुश रहती थी। उसका एक खास दोस्त, एक होशियार कौआ था। कौवा जंगल के सबसे बुद्धिमान पक्षियों में से एक था और उसे जंगल के सभी पक्षियों से बहुत प्यार था। एक दिन चिड़िया ने कौए को देखकर कहा, कौए भैया, तुमने मुझसे दोस्ती क्यों की? तुम मेरे साथ क्यों बैठे हो? मैं तो बस एक छोटी सी चिड़िया हूं, तुम मुझसे बड़े और अनुभवी हो, तुम तो ऊंचे ऊंचे जंगलों में घूमते हो, जो मेरी उड़ान से बेहतर है। कौआ ने मुस्कराते हुए कहा, दोस्ती में ऊंचा नीचा कोई नहीं होता, चिड़िया। हम सभी एक ही जंगल के राजा रानी हैं और हमें इस जंगल में साथ मिलकर रहना चाहिए। हम सभी पशु पक्षी एक परिवार है और इस जंगल को सुरक्षित रखना हमारा कर्तव्य है। चिड़िया ने चिरपिंग आवाज में कहा, तुम मुझसे कह रहे हो कि हम सभी बराबर हैं, पर मुझमें तो तुम्हारी तुलना में कोई विशेष बात नहीं है। कोई ने अपनी होशियारी से कहा, वह चिड़िया, हर कोई अपनी खासियतों से अद्वितीय होता है। तुम आसमान में उड़ सकती हो और ची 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 कर सकती हो, जो कोई भी नहीं कर सकता। मेरी बात सुनो, हमें आपसी मदद करनी चाहिए, नकली दोस्ती करने की बजाय। चिड़िया ने सोचा और कहा, तुम सही कह रहे हो कोए भैया, हमें आपसी मदद करनी चाहिए। इसके बाद चिड़िया और कोए ने मिलकर जंगल में बहुत सी समस्याओं का हल निकाला। एक बार उन्हें एक बड़ी सी समस्या आई, जंगल में पानी की कमी हो रही थी। चिड़िया ने और कोए ने मिलकर एक तालाब बनाने का निर्णय किया। वे सभी जंगलवासी मिले और मिलकर काम करने लगे। उनकी मेहनत से तालाब बन गया और जंगल में पुनः हरियाली बढ़ी। जंगलवासियों ने चिड़िया और कोए की मेहनत की सराहना की और उन्हें गर्वित नजरों से देखा। इसके बाद वे दोनों ने समझा कि सच्ची मित्रता में ही वास्तविक सुख है। चिड़िया ने कहा, कोए भैया, आपका हमेशा सहारा चाहिए, हम सभी को एक दूसरे की मदद करनी चाहिए ताकि हम सभी एक सुखी और शांत जंगल में रह सकें। कोए ने हंसते हुए कहा, भा चिड़िया, इसमें कोई संदेह नहीं है। मित्रता में ही असली सौभाग्य है। इस तरह चिड़िया और कौआ ने जंगल में मित्रता और सहायता की मिसाल प्रस्तुत की। उनकी इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सच्ची मित्रता में एक दूसरे की मदद करना और साथी बनकर काम करना ही सच्चा सुख है। सहायता और मित्रता का महत्व। चिड़िया और कौआ यह कहानी हमें बताती है कि सहायता और मित्रता जीवन में कितनी महत्वपूर्ण है। चिड़िया और कौआ ने मिलकर जंगल में आने वाली समस्याओं का समाधान कैसे निकाला, इससे हमें यह सीखने को मिलता है कि जब हम मिलकर काम करते हैं तो हम समस्याओं का सामना करने में सफल हो सकते हैं।
हम ऐसे और ढेर सारे मज़ेदार कहानियाँ हमारे चैनल पर अपलोड किए हैं। आप जाके सारे कहानियों का मज़ा ले सकते हैं। ऐसे और मज़ेदार कहानी देखने के लिए हमें Subscribe करके वीडियो को लाइक करें और ये कहानी अपने दोस्तों को शेयर करके उन्हें भी सुनाइए। आपका दिन अच्छा रहे। धन्यवाद।